नमस्कार दोस्तों, STORIES OF GOD में आपकी स्वागत है। आज हम आपको गाय की कुछ महिमा बताएंगे जिससे आप अपने पितृ दोष और केतु या कोई ग्रह जो आपकी जन्म पत्री में नीच राशि पर हो तो गाय माता के सेवा से कैसे निवारण करें, तो आइए जान लेते हैं। पहला, पितृदोष। यदि पितृदोष हो तो प्रतिदिन या अमावस्या को रोटी, गुड़, चारा आदि खिलाने से पितृदोष समाप्त हो जाता है। दूसरा, किसी की जन्म पत्री में सूर्य नीच राशि तुला पर हो या अशुभ स्थिति में हो अथवा केतु के द्वारा परेशानियां आ रही हो तो गाय की पूजा करना चाहिए। यदि शुक्र अपनी नीच राशि कन्या पर हो, शुक्र की दशा चल रही हो या शुक्र अशुभ भाव में स्थित हो तो प्रातःकाल भोजन में एक रोटी सफेद गाय को खिलाएं। यदि रास्ते में जाते समय गौ माता आती हुई दिखाई दें तो उन्हें अपने दाहिने की ओर जाने देना चाहिए, यात्रा सफल होगी। यदि बुरे स्वप्न आते हो तो गाय माता का नाम लें, बुरे स्वप्न दिखने बंद हो जाएंगे। यदि बृहस्पति अपनी नीच राशि मकर में हो या अशुभ स्थिति में हो तो देसी गाय की पीठ पर जो कुबड़ होता है वह बृहस्पति होता है, उसे देखना चाहिए और गुड़ तथा चने की दाल रखकर गाय को रोटी भी दें। यदि आपके सूर्य और चंद्र कमजोर हो तो गो नेत्र के दर्शन करें, क्योंकि गाय के माता के नेत्रों में सूर्य और चंद्रमा का वास माना गया है। ज्योतिष में गोधूलिका का समय विवाह के लिए सर्वोत्तम माना गया है। यदि यात्रा के प्रारंभ में गाय माता अपने बछड़े को दूध पिलाती हुई दिखाई दे तो यात्रा सफल होती है। जिस घर में गाय होती है उसमें वास्तु दोष स्वतः ही समाप्त हो जाता है। आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। धन्यवाद।